मुझे मांग संख्या चोईस शिक्षा कला एवं संस्कृति पर बोलने का मुकादिया उसके लिए बहुत बहुत अभार मान्य सभापती महोदेजी मैं कहना चाहूंगा कि हमारे विपक्स के साथियोंने कही बाते कही और इनका तो सवावी है जोर से बोलना और जूट बोलना कि आगे वालों को कि सच लग जाए आज जब आदिवाशियों को दलितों को गरीबों को कुए का पानी नहीं पिने दिया जाता था मंदिरों में दर्सन नहीं करने दिये जाते थे इसकोलों में शिक्षा का अधिकार नहीं था अगर आज यह अधिकार दिया है तो कॉंग्रेस पार्टी ने दिया है गांधी परिवार ने दिया है यह सब भूल रहे मैं कहना चाहता हूं मैं राजस्थान के लोगप्रिय मुख्यमंद्री असो गेलो जी को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आज राजस्थान में घांधी के नाम से जाने जाते हैं राजस्थान में 36 कौम के नेता जाने जाते हैं आज इन्होंने ऐसा बजट पेस किया तो इनकी पेड़ में कर आज जो सरकारी स्कूल इंग्लिस मिडियम खोली है वहाँ पर पढ़ने जाएंगे और हमारा परचार परशार रुख जाएगा ये इनको तकलीब है बारतिय जन्ता पाइटी के नेताओं को ये शिक्षा नहीं जाते हैं जब अशो गेलोची ने गाव गाव ढाणी ढाणी राजिव गांदी इसकूल खोली थी हर फले में इसकूल खोली थी कि आदिवाशी का बच्चा गरीब का बच्चा दलीद का बच्चा पढ़े शिक्षा ले और आगे बढ़े इन्होंने क्या इन्होंने राजिव गांदी का नाम मिटाने का काम किया उस स्कुलों का नाम मिटाया राज की प्राथ्मिक विद्धाले करने का काम किया यह काम इन्हों ने किया है जैसे अभी हमारे गाटोल से जो माननी सरिश आते हैं उन्होंने बताया कि वसुंग राजी ने युनिवरिसिटी खोल दी अरे वो युनि मजलने का काम मत करो खाली ना मजल के जूट बोल के जोर से बोल के और हम चाहते हो कि हम राज में आ जाएंगे वापस आ जाएंगे लेकिन जनता आप जान चुकी है कि आपके बहकावे में आप जनता आने वाले नहीं है मैं मानिस अबाबती महुदेजी एस्पी से मैं आता हूँ जन्जाती बाहुली से आता हूँ हमारे कई स्कूले आज भी कुर्मनत नहीं है मैंने मानिय मंत्री जी को सुची दिये पहाड़ी इल्याका है कई नाले पड़ते हैं कई जंगल पड़ते हैं आवाकेमान के साधन भी नहीं जाते हैं एसे इस तिदिन बच्चे चार-चार पाँच-पाँच किलोमेटर दूर जाना पड़ता है मानिय मुख्यमंत्री महोदय जी ने हर पंचात इस्तर पर इसकुल करमोनेज के लिए गोशना किये काफी तारीफे कबिले लेकिन गाव ढाणिया पाथ-पाथ किलोमेटर दूर दूर बसी हुए हैं बड़े-बड़े गाव बसे हुए हैं तो वहां भी इसकुल जैसे प्रा कई स्कुलों में रिक्तपद हैं वो मांग करते हैं कि यह रिक्तपद जल्दी से जल्दी भरे जाएं और कई स्कुलों की बिल्लिंग बिल्कुल जरजर अवस्ता है बारीश में पानी टपकता है कई स्कुलों में टेंड लगा के पढ़ाई हो रही है कई स्कुलों में पानी सही तरह से पढ़ नहीं सकते हैं मैं मानिय मंत्रीजी से मांग करता हूँ कि मेरे विदान सबाशेतर में जितनी भी स्कूल जरजर अवस्ता में हैं या तो उस पे चाइना मुझी करा जाए मरमत करा जाए या पानी की समझ्या है तो हैंड पाम या बोरिंग करा जाए सोचाले की सुविदा नहीं है आजकल कई गटना गट रही है तो ऐसे इस्तिति में हर स्कूल में अच्छा सोचाले और पेजल की समझ्या है उसको दूर करा जाए इसके साथ ही विदान सबाशेतर में मेरे पूरे जिल्ले में एसबीपी गोवर्मेंट कोलेज एक बड़ा महाविद्दयला है उस महाविद्दयला में हर साल एड़िशन को लेकर बच्चे रोड पे उतरते हैं ग्यापन देते हैं धरना देते हैं और कई बच्चे शिक्षा से वन्चित रह जाते हैं जबकि हमें उन कोलेजों में मानी मंत्री जमोहदेजी हैं मैं मांग करना चाहूंगा कि हर विशे में हर संका में सिटे बढ़ाई जाए क्योंकि प्राइवेट कोलेज वाले काफी लूट मचा रखिये काफी मोटी रिकम वसुल करते हैं तो घरिब का बच्चा आगे अध्यने पड़ाई नहीं कर सकता है तीएश्पी में सरकारी नोक्रियों में तो 45% आरक्षन किया है और कोलेज में एड्मिसन के लिए वो 45% के हिसाब से कोलेज में एड्मिसन नहीं दिया जा रहा है मैं मान्य मंत्री जी से मांग करना चाहूँगा कि कोलेज में शिक्षा में 45% के हिसाब से कोलेज में उनको एड्मिसन दिया जाए तो हमारे बच्चों को शिक्षा नहीं छोटनी पड़ेगी और शिक्षा मिल सके कई कोलेजे प्राइवेट कोलेज बिना नौम से खुल गई है तो उन कोलेजों की जाज भी होनी चाहिए कई बच्चों की छात्री वत्या समय पे नहीं मिल रही है सरकार से यहां से पैसा उठा रहे है लेकिन घरी बच्चे आज भी उनको कमरा किराय समय पर नहीं मिलता है समय पर हैस्टी हैस्टी के छात्रों को नहीं मिल रही है तो मैं मंतरी जी से मांग करना चाहूँगा कि आप इसकी जाज करवाएं और इनको समय पर छात्रवत्य का बुक्तान होएं सरकारी स्कुलों में सभापती महोदय जी मैं आपके माद्यम से मंतरी जी को बताना चाहूँगा कि सरकारी स्कुलों में बच्चे ताला खोलते हैं बच्चे जाडू लगाते हैं बच्चे पानी भरते हैं वाँ चतुरु सेनी करमचारी कोई नहीं तो मैं सरकार से मांग करना चाहूँगा कि स्कुलों में अंसकालीन S.D.S.M.C के माद्यम से अंसकालीन चतुरु सेनी की भरती की जाए तो स्कुलों में साब सापाई हो सके उन बच्चों को जाडू नहीं निकालना पड़े उन बच्चों को पानी नहीं परना पड़े ये पूरे राजस्तान की समस्या है मैं मान्या सभापती महुदे जी निवदन करना चाहूँगा कि इसके लिए कोई कड़म उठाए मान्या सभापती महुदे जी जिल्ला शिक्षा एवं सक्कूम परस्रेक्षन सस्थाण डाइट डुंगपूर के कई सारे रिक्त पद है इसमें वेख्याता स्कुल शिक्षा वेख्याता के समकक्स स्विकर्द पद 16 है और कारेरत 1 है 15 पद रिक्त है इस्टवनो ग्राफर का 1 पद सिवकर्द है और एक पद रिखते पुस्ते कला है 50 शृण지 एक पद शिवकरत है वह भी रिखते वरिष्ट सहायक कनिश्ट सहायक सहायक कर्मचारी यूं करके वरिष्ट वैख्यica ऊपरता चाधर्या को यूँ करके स्विकर्थ पद हैं 36 और कारे रथ है 15 रिक्त कुल पद हैं 21 और गुवर्मेंट को कई पद रिखते हैं तो मैं माननिय मंत्री जी से निवजन करना चाहूंगा टीएसपी को देखते हुए जंजाति बाहुली शेत्र को देखते हुए उन सरकारी कोलोजों में श प्राथ्मिक विद्धाले नानका नाला राजकिये प्राथ्मिक विद्धाले सल्याट राजकिये उच्छ प्राथ्मिक विद्धाले खेरवाडा राजकिये उच्छ प्राथ्मिक विद्धाले माली फला राजकिये उच्छ प्राथ्मिक विद्धाले पिथाफूर और 2018 में 1167 को लेकर जो काक्री डूंगर 45 एष्ट के लिए है 5 A C के लिए है और जो 50 था वो अनारक्षित पद हैं उसमें जो 60% लाया उनारक्षित पद में सभी हो गए जनेरल A C O BC सभी हो गए अब जो 36% जो A C को पात्र माना हैं जो 1168 जो 6 पद बचे हुए हैं वो 6 पद A C से ब बात्र माना हैं मैं ऐसी के साथ कहना चाहूंगा कि टीएसपी शेत्र में हमारे जनता की युवाव की मांग है कि सभी भरतियों में जन संख्या के आदार पर आरक्षन मिलना चाहिए और परसास्निक सेवा में राज जी का 12 पर तीशत में से अलग से टीएसपी को 6 पर तीशत् से बोलने का मुका दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हैं जय भारत